इस साल के जून क्वार्टर में GLAND PHARMA ने उठाया बहुत बड़ा नुकसान सिरिंज की कमी की वजह से। Company का लिस्टिंग नवंबर 2020 में 1819 पर। क्वार्टरली रिजल्ट्स एक से बेहतर एक ऊपर की तरफ ले गए प्राइस को। तीन क्वार्टर्स के बाद प्राइस अगस्त 2021 में पहुंच गया 52 वीक हाई रुपीस 4350, जिसके बाद आया सिलसिला गिरावट का। हर क्वार्टर प्राइस निकल पड़ा नीचे की तरफ और लेटेस्ट जून 22 क्वार्टर में पहुंच गया 52 वीक लो 2180। आजकल प्राइस चल रहा है करीब 47% डिस्काउंट पर 52 वीक हाई से। पिछले 12 महीनों को मान सकते हैं ईयर ऑफ GLAND fall. अक्टूबर 2017 में शंघाई के फोसिन फार्मा ने ग्लैंड में खरीदा 74% स्टेक और इन्वेस्ट किया 7000 करोड़ रुपए। फोसुन एक चाइनीज Company है, फार्मास्यूटिकल और हेल्थ केयर इंडस्ट्री को बिलोंग करता है। उसका मार्केट कैप ग्लैंड से करीब 4 गुना रहा है। ग्लैंड का IPO आया नवंबर 2020 में, इश्यू साइज था करीब 6,500 करोड़। बेचने वाले थे फोसुन करीब 2905 करोड़, प्रमोटर्स 2324 करोड़ और Company ने इश्यू किया नए शेयर्स 1250 करोड़। इश्यू सक्सेसफुल रहा और 2020 के बड़े IPOs में ग्लैंड का नाम भी शामिल हो गया। ग्लैंड में फोसुन का इन्वेस्टमेंट बहुत प्रॉफिटेबल रहा है। 2017 में फोसुन ने इन्वेस्ट किया 7000 करोड़। 2020 में IPO आया और फोसुन ने वापस पाया 2905 करोड़। IPO के बाद Company के मार्केट कैपिटलाइजेशन में बढ़ोतरी की वजह से फोसुन का इन्वेस्टमेंट बढ़ता गया। गिरावट देखने को मिला सिर्फ 2022 में, उसके बावजूद Company का इन्वेस्टमेंट पहुंच गया 21,730, जिसका आईआरआर बनता है 38%। फोसुन के लिए ये रहा एक एक्सेलेंट इन्वेस्टमेंट आइडिया। IPO से लेकर अब तक फोसुन का शेयर होल्डिंग रहा है करीब 58% कांस्टेंट। म्यूचुअल फंड्स ने बढ़ाया है शेयर करीब 4.4%। स्टेटस को मेंटेन किया है एफपीआईस ने। डीआईआईस और रिटेल इन सभी को मिला के शेयर होल्डिंग पैटर्न एक स्ट्रांग और पॉजिटिव नजर आता है। पिछले 18 महीनों के शेयर प्राइस मूवमेंट में एक कोरिलेशन और सिंक्रोनस मूवमेंट देखने को मिलता है ग्लैंड और फोसुन के शेयर प्राइसेस में।
सच ये भी है कि इन 18 महीनों में ग्लैंड का यील्ड फोसुन से बेहतर रहा है। फोसुन और ग्लैंड का पार्टनरशिप रहा है एक विन विन रिलेशनशिप। फोसुन का इंफ्रास्ट्रक्चर और ग्लोबल प्रेजेंस ग्लैंड को चाइना और अफ्रीकन मार्केट्स में एंट्री लेकर प्रॉस्पर होने में बहुत काम आ सकते हैं। वैसे तो ग्लैंड का परफॉर्मेंस हर क्वार्टर में अच्छा रहा है, लेकिन रिसेंट क्वार्टर में कंपनी को सामना करना पड़ा शॉर्टेज ऑफ सिरिंजेस, जिसकी वजह से एयरलिफ्टिंग कॉस्ट, अल्टरनेट सप्लायर्स से हायर प्राइसेस, पावर कॉस्ट में बढ़ोतरी और इन सभी से कंपनी के मार्जिन्स भारी प्रेशर में आ गए। बढ़ता हुआ मार्जिन प्रेशर के साथ कंपनी के मैन्युफैक्चरिंग लाइंस दो ऐसे थे जिन पर लागू था ड्रग्स प्राइस कंट्रोल ऑर्डर डीपीसीओ। कंपनी ने इसीलिए प्लान किया कि इन लाइंस को शटडाउन किया जाए और प्रोसेस इंप्रूवमेंट में लगा दिया जाए। असर यह हुआ कि जो भी प्रोडक्शन इन दो लाइंस से आने वाला था कंपनी खो बैठी और इसका असर हुआ कंपनी के डोमेस्टिक सेल्स पर। अपने प्रोडक्शन में कटौती के बावजूद कंपनी अपने कॉन्ट्रैक्चुअल ऑब्लिगेशंस जो कोर कंट्रीज में थे, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, यूएस और यूरोप, वहाँ कायम रखा। उसने अपने सप्लाईज में कटौती की रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड में। भारत की बात आई तो पिछले साल जून क्वार्टर में सप्लाई था करीब 227 करोड़, वो इस साल पहुँच गया 51 करोड़। कोर कंट्रीज में पिछले साल जो था 61 परसेंट और दूसरे रीजन्स में थे 19 परसेंट, इस साल कोर कंट्रीज का हिस्सा रहा 82 परसेंट और भारत का हिस्सा घटकर पहुँच गया सिर्फ 6 percent of the total. Quarter wise sales की बात करें, पिछले साल जून में क्वार्टर का सेल्स ग्रोथ था 31 परसेंट और इस साल जून में क्वार्टर का सेल्स रहा नेगेटिव ग्रोथ ऑफ 26 परसेंट। लेकिन जैसे कंपनी ने अपने प्रोडक्शन को कॉन्ट्रैक्ट से मैच किया वो काबिले तारीफ रहा। इस साल का जून क्वार्टर रहा क्वाइट चैलेंजिंग। रेवेन्यू में गिरावट पिछले साल के मुकाबले 1154 करोड़ टू 857 करोड़, करीब 25 परसेंट का गिरावट। लेकिन उसी वक्त इबिडा में गिरावट बहुत ज्यादा 436 करोड़ से गिरकर 270 करोड़, करीब 38 परसेंट का गिरावट। और इससे भी डैमेजिंग था इनपुट इन्फ्लेशन की वजह से इबिडा परसेंटेज में गिरावट 37.8 के बाद हर क्वार्टर में गिरते हुए 31.5 परसेंट तक। जून का क्वार्टर Company के लिए रहा बहुत चैलेंजिंग इन रेवेन्यू, इबिटा और इबिटा परसेंटेज। Company के जून क्वार्टर्स के रिजल्ट्स मार्केट के उम्मीद के खिलाफ निकले और मार्केट में एक भारी गिरावट आ गया करीब 12% तक का कि प्राइस पहुंच गया 52 वीक लो ऑफ 2180 और टेक्निकली GLAND PHARMA पहुंच गया बैरिश जोन के बहुत नीचे। ये सच है कि भारी गिरावट के बाद ग्लैंड का शेयर प्राइसेस बहुत अट्रैक्टिव नजर आते हैं, लेकिन हकीकत यह भी है कि आने वाले दिनों में Company को सामना करना पड़ेगा higher competition, increased material prices और बढ़ते हुए एक्सपेंसेस ऑफ ऑपरेशन। मैं हूं Vittal Prabhu, stock learning simplified weekly video के साथ। आशा करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आएगा। ग्लैंड की शुरुआत हुई 1978 में as a small volume liquid parenteral product company, लेकिन आजकल Company की पहचान है as fastest growing injectable focused company. Complex injectables में ग्लैंड एक बहुत बड़ा नाम है और उसका एक्सपर्टाइज बहुत मशहूर है, चाहे वो साइंटिफिक, टेक्निकल या रेगुलेटरी हो। ग्लैंड की खासियत है उसका प्रोडक्ट इंजेक्टेबल्स जो रहे हैं फास्टेस्ट ग्रोइंग डोसेज फॉर्म और जिनके बारे में प्राइस इरोजन की बात नहीं, लेकिन रही है स्टेबल प्राइस इन्फ्लेशन ट्रेंड, और इन दोनों की वजह से ग्लैंड के प्रॉस्पेक्ट्स बहुत पॉजिटिव माने जाते हैं। ग्लैंड्स के हैं सात मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज, चार फिनिश्ड फॉर्मुलेशंस के लिए और थ्री एपीआई के लिए, और सारे सात रहे हैं दक्षिण भारत में, दो राज्यों में, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना। दुनिया भर ग्लैंड मशहूर है अपने कंसिस्टेंट रेगुलेटरी कॉम्प्लायंस के लिए। उसके सारे फैसिलिटीज अप्रूव्ड हैं यूएसएफडीए से और उसका ट्रैक रिकॉर्ड भी ऐसा है कि उसके किसी भी फैसिलिटी के लिए आज तक वार्निंग लेटर नहीं मिला है। Company का gross operational cash flow sizeable रहा है, साथ में उसके वर्किंग कैपिटल मूवमेंट्स भी। फ्री ऑपरेशनल सरप्लस साइजेबल रहा है। फिक्स्ड एसेट्स हर साल बढ़ता हुआ, रिसेंट ईयर में करीब 511 करोड़। IPO के बाद Company ने रिसीव किया करीब 1229 करोड़। कैश बैलेंस भी साइजेबल है। 31 मार्च 2022 को कैश बैलेंस और ऑपरेशनल सरप्लस मिलके बनता है 1000 करोड़ से भी ज्यादा। इसीलिए Company को इंतजार है कि इनऑर्गेनिक एक्विजिशंस का, ताकि उसका इंजेक्टेबल और एपीआई बिजनेस में बढ़त एक बिगर स्केल में आ जाए। वैसे तो Company का performance up to 31 March 2022 quite impressive रहा है। रेवेन्यू में लगातार बढ़त, फाइव ईयर सीएजीआर करीब 24%। वैसे ही प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में भी ग्रोथ, उधर भी फाइव ईयर सीएजीआर 24%।
पीएटी परसेंटेज भी बढ़ता हुआ 27.5 परसेंट थर्टी मार्च 2022 में, और इन सभी के साथ इबिटा परसेंटेज इंप्रेसिव 34.3 परसेंट। बात चाहे ग्रोथ की हो या प्रॉफिटेबिलिटी की हो, ग्लैंड का रिकॉर्ड एक्सेप्शनल रहा है। अपने कंट्रोल के बाहर के दो चीजों से ग्लैंड को जूझना पड़ता है। एक है इंडो चाइना पॉलिटिकल रिलेशंस, दूसरा चाइनीज कंपनी के बारे में भारतवासियों का सेंटिमेंट्स। आशा करते हैं GLAND PHARMA लिमिटेड के बारे में इस प्रस्तुति आपको पसंद आई होगी। ऐसे ही रिसोर्सफुल वीडियोस आप पा सकते हैं हमारे Info Card पर एट स्टॉक LEARNING SIMPLIFIED। हमें इंतजार रहेगा आपके लाइक्स, शेयर्स और कमेंट्स का। अगर आप इस चैनल के लिए नए हैं तो कृपया सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकॉन ताकि हमारे आने वाले वीडियोस के इंटीमेशन आप तक टाइम पे पहुंचे। आपके सपोर्ट, इंटरेस्ट और वैल्यूएबल टाइम के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो का पर्पस सिर्फ इंफॉर्मेशन, एजुकेशन और अवेयरनेस है। इसका किसी सोलिसिटेशन और रिकमेंडेशन टू बाय, सेल और होल्ड सिक्योरिटी से संबंध नहीं है। आपके जरूरत के मुताबिक कृपया कॉम्पिटेंट प्रोफेशनल एडवाइस हमेशा ले लें।